Everyone, my name is Shahbaz Ali. Welcome back to my channel Tata Steel Vocational Training. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा algorithm and data structure part one का MCQ, जो most important Tata Steel exam के लिए होता है। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि CS/IT का एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है, तीन जनवरी तीन मार्च को लास्ट डेट है। तो जो भी कैंडिडेट अगर फॉर्म फिल नहीं किए तो जाके कर लीजिएगा, अभी भी टाइम है आपके पास। और हाँ, इस वीडियो में, इस चैनल पे मैं हर रोज़ अपलोड करते रहता हूँ वीडियो। अगर आपको प्रिपेयर करना है, CS/IT के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, फॉर्म फिल कर चुके हो, तो डेफिनेटली इस चैनल को subscribe and press the bell icon कर दीजिएगा, ताकि हर दिन आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अगर आप अपने फ्रेंड के साथ शेयर करते हो तो और भी अच्छा है, उनको भी एक पढ़ने का मौका मिल जाएगा। ठीक है, एप्टीट्यूड का क्वेश्चन मैं दो वीडियो डाल चुका हूँ एप्टीट्यूड का, तो वो आप जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके देख सकते हो। और भी वीडियोज़ आने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला video algorithm and data structure का पार्ट वन। पहला question, which one of the following is an application of stack data structure. आपको बता रहे हैं इनमें से कौन सा एप्लीकेशन है किसका, स्टैक data structure का। ऑप्शन में आपको दिखता होगा, option A managing function calls, B the stop span problem, C arithmetic expression evaluation and D all of the above. तो मोस्ट ऑफ द केस में क्या होता है, जब भी ऐसा कुछ क्वेश्चन आता है जिसमें option all of the above रहे तो answer most of the case में होता है। तो इसका भी आंसर डी है, ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए data structure के बारे में आप पढ़ लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। शॉर्ट शॉर्ट, uh, mcq के लिए मैं हर दिन वीडियो डालता रहूँगा ताकि आपका प्रैक्टिस भी होते रहेगा। Second question, which one of the following is an application of queue data structure. आपको बताना है इनमें से कौन सा एप्लीकेशन है किसका, क्यू data structure का। ऑप्शन आप देख सकते हो, ऑप्शन ए में है when a resources is shared among multiple consumers, B में है when data is transferred asynchronously means data not necessary received at the same time as sent, उसको बोलते हैं हम लोग asynchronously between two processes. C में है लोड बैलेंसिंग, डी में है ऑल ऑफ द अबव। तो option, option number D is the right answer, all of the above. Third question, which of the following sorting algorithm can be used to sort a random linked list with minimum time complexity. आपको बताना है कौन सा तरीका, कौन सा सॉर्टिंग का तरीका हम यूज़ करेंगे ताकि हम लोग जो रैंडम लिंक लिस्ट है ना मिनिमम टाइम में कम हम लोग ये कर सके। तो ऑप्शन में आपको दिखते होंगे डिफरेंट सॉर्टिंग है, जैसे कि ए में है insertion sort, sort, B quick sort, C heap sort and D merge sort. तो थर्ड का जो ऑप्शन है D is the right answer, merge sort. तो आपको सॉर्ट के बारे में थोड़ा पढ़ लीजिएगा, सॉर्ट वगैरह क्या होता है, कितने टाइप्स का सॉर्ट होता है, किस सॉर्ट से हम क्या यूज़ करेंगे, तो आपको थोड़ा सा समझ आ जाएगा।
Fourth question, which of the following is true about linked list implementation of stack. आपको बताना इसमें कौन सा ट्रू है, किसके बारे में, linked list implementation of stack के बारे में आपको बताना कौन सा ट्रू स्टेटमेंट है यहाँ पर, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपको दिखते होंगे, in push operation if new nodes are inserted at the beginning of linked list then in pop operation nodes must be remove from end. ये लिंक्ड लिस्ट के बारे में है, लिंक्ड लिस्ट जो हम लोग data structure में पढ़ाई करते हैं उसके बारे में। अगर पुश ऑपरेशन में अगर नया नोड्स को हम लोग इंसर्ट करते हैं स्टार्टिंग में, तो क्या पॉप ऑपरेशन में नोड्स को हम लोग एंड से निकालते हैं? ये पहला स्टेटमेंट। दूसरा क्या है, बी नंबर में, इन पुश ऑपरेशन अगर नोड्स को हम इंसर्ट करते हैं एंड में, तो क्या पॉप ऑपरेशन में नोड्स को हम लोग पहला मतलब उसका जस्ट रिवर्स है फर्स्ट ऑप्शन का। सी में बोथ ऑफ द अबव और D none of the above. तो इसका जो आंसर है डी है, नन ऑफ द अबव है, ठीक है। Fourth question, in the worst case the number of comparison needed to search a singly linked list of length n for a given elements is. आपको यहाँ पे एन का दिखाना है, ठीक है। तो ऑप्शन में आपको दिखते होंगे log two n, B n by two, C log two n minus one, D n. तो ऑप्शन नंबर डी है। ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे गए थे, गेट सी एस के लिए पूछा गया था, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, right. Six question, what is the worst case possible height of A V L tree. A V L tree जो data structure में हमारा आता है ए वी एल ट्री, आपको बताना है कि वर्स्ट केस पॉसिबल हाइट क्या होगा। तो option number A two log n assume कर लो base of log is two, और बी में है one point four four log n assume कर लो बेस ऑफ लॉग टू, ठीक है। और सी में है डिपेंड्स करेगा उसके इम्प्लीमेंटेशन में, फिर डी में है थीटा एन। तो इसका ऑप्शन जो है बी है, ठीक है, one point four four log n. इसका पॉसिबल हाइट होता है किसका, ए वी एल ट्री का, ये फॉर्मूला है आपको निकालने का, ठीक है। Seventh question, what which of the following is a AVL tree. इनमें से आपको बताना है कि एवीएल ट्री कौन सा है, ठीक है। तो ऑप्शन आपको दिखते होंगे, एवीएल ट्री का स्ट्रक्चर होता है फ्रेंड्स, आपको अगर पढ़, पढ़े होंगे आप data structure में तो आप ज़रूर एवीएल ट्री के बारे में पता होगा आपको, ठीक है। नहीं पता तो प्लीज़ जाके एक बार सर्च कर लेना गूगल में, क्योंकि क्या है ना कि सारा जो चीज़ है वो एक वीडियो में नहीं मिल पाएगा, अगर मैं सच बोलूँ तो, राइट। अगर आप ये सोचो कि पूरा वीडियो देख के ही जाएंगे तो मेरा अच्छा मार्क्स, मार्क्स आएगा, ऐसा नहीं है। ये जो वीडियोज़ मैं बनाता हूँ ताकि आपको एक नॉर्मल सा, अ, व्यू मिल जाए कि क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं, उस तरीके से आप रिवाइज भी कर सको, ठीक है। जो भी क्वेश्चन मैं डालता हूँ यहाँ पर ही आप उसको तो पढ़ो, उसके रिलेटेड भी क्वेश्चन आप सर्च करो खुद से पढ़ने के लिए, ठीक है। सेवन्थ का जो ऑप्शन है ए में आपको दिखते होंगे किस तरह के स्ट्रक्चर है, हंड्रेड है, फिफ्टी है, twenty, ten, three hundred. B में आपको स्ट्रक्चर दिखते होंगे, सी में ऐसा स्ट्रक्चर है, राइट। तो इसका जो आंसर है वो है बोथ ए एंड सी। अब ए में स्ट्रक्चर देखिए कि ए में स्ट्रक्चर कैसा है, लेफ्ट हैंड साइड में ये पार्ट है और सी में देखिए, सी में तो आपको समझ आ रहा है कुछ किस तरीके से है, ठीक है। तो आपको ये इंपॉर्टेंट है, ये समझना पड़ेगा। इसका जो आंसर है ए एंड सी है, तो आप प्लीज़ ए वी एल ट्री के बारे में पढ़ लीजिएगा और अच्छे से। एट क्वेश्चन जो हमारा लास्ट है क्वेश्चन इस वीडियो का, tree is also known as, tree को हम लोग और दूसरे नाम से क्या बोलते हैं? तो क्या हम लोग ट्री बोलते हैं, बी में बाइनोमियल ट्री बोलते हैं, या फिर सी में टू थ्री ट्री बोलते हैं, या फिर डी में डिजिटल डिजिटल ट्री बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी है is the right answer, D is a digital tree. तो फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही, मैं एट क्वेश्चन में निकाला था आप लोगों के लिए, उसका आंसर अच्छे से निकाल के मैं आप लोगों के लिए अपलोड किया हूँ, राइट। ये तो स्टार्टिंग है अभी वीडियोज़ का सी एस आई टी के लिए, तो ऐसे ही मैं हर रोज़ एक वीडियो डालूंगा ताकि आपका प्रैक्टिस होता रहे सी एस के लिए, सी एस आई टी का जो exam आप दे रहे हो। तो जेट के लिए भी मैंने काफ़ी क्वेश्चन, काफ़ी वीडियोस डाला था, तो आई होप जो भी बच्चे जेट के exam दे दिए थे, मीन्स TATA STEEL जेट का, तो अच्छा गया होगा। होप कि उसका रिजल्ट आपके लिए अच्छा हो। और इस टॉपिक में मीन्स सी एस आई टी में काफ़ी ऐसे क्वेश्चन रहते हैं जो डिफिकल्ट रहते हैं, राइट, क्योंकि मोस्ट ऑफ द केस जो डोमेन होता है हमारा सी एस आई टी का ही होता है। एप्टीट्यूड का ज़्यादा क्वेश्चन नहीं रहते, बट हाँ इंपॉर्टेंट रहता है। तो दो वीडियो मैं डाल चुका हूँ एप्टीट्यूड का, प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन में जाके वो वीडियोस देख लेना अगर आप नहीं देखे हो। और भी वीडियोस मैं डालूंगा, कल भी डालूंगा, आने वाले दिन में आपका अच्छा प्रैक्टिस मैं कराऊंगा। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो अच्छे है, आपके लिए अच्छे है, तो प्लीज़ लाइक कर लेना, सब्सक्राइब कर देना and press the bell icon ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको पहले मिले, ठीक है। चलिए मिलते हैं कल, बाय फ्रेंड्स।